Hello friends, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक steel exchange India limited share के बारे। ठीक है, आज हम लोग steel exchange India limited share का ये चार टॉपिक्स पे हम लोग बात करेंगे: return, share holdings, target and stop loss और फंडामेंटल्स। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोग के लिए इस टाइप की वीडियो बनाते रहता हूँ। तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए डायरेक्ट चलते हैं हम लोग टॉपिक्स पे, चलते हैं रिटर्न्स के चार्ट पे। तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग रिटर्न्स के चार्ट पे। यहाँ आप लोग देख सकते हैं इसने पॉजिटिव नेगेटिव दोनों शामिल है। ठीक है, तो हम लोग पॉजिटिव को पहले देखते हैं। देखिए वीकली में सेवन सेवन परसेंट से ज़्यादा का पॉजिटिव रिटर्न है, मंथली में ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा का पॉजिटिव रिटर्न है, और थ्री मंथ में देखिए ये भी पॉजिटिव हो, चु, हो चुका है। ये सिक्स मंथ और वन ईयर नेगेटिव रिटर्न में है, टू ईयर भी नेगेटिव रिटर्न में है। बाकी थ्री ईयर और फाइव ईयर देखिए अच्छा रिटर्न है, उतना भी अच्छा नहीं है बट ठीक ठाक ही है। अब हम लोग चलते हैं इसके शेयर होल्डिंग्स पे। तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग शेयर होल्डिंग्स पे। यहाँ आप लोग देख सकते हैं other holding zero point zero two percent है और प्रमोटर होल्डिंग जो है fifty five point nine two percent है, जो कि अच्छी बात है। और एफ I I की holding four point zero one percent है, तो वहीं डी I I की holding zero point nine four percent है और public holding thirty nine point one one percent है। ठीक है फ्रेंड, तो हमने अभी शेयर होल्डिंग्स और रिटर्न्स देखा स्टील एक्सचेंज शेयर का। अब हम लोग चलते हैं चार्ट पे, जहां हम लोग जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में। तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग स्टील एक्सचेंज के चार्ट पे। ठीक है, यहाँ देख लीजिए, यहाँ लिखा हुआ है शॉर्ट में है स्टील एक्स इंडिया, मतलब स्टील एक्सचेंज इंडिया। ठीक है, और हम लोग अभी डे कैंडल पे है। डे कैंडल पे हम लोग शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म के लिए टारगेट और स्टॉप लॉस को फाइंड करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो हो गया ग्यारह रुपये पचास पैसे का। सेकंड जो इसका टारगेट होगा वो होगा बारह रुपये पंचानवे पैसे का। ठीक है, और थर्ड जो इसका टारगेट होगा फ्रेंड वो होगा सोलह रुपये का। सोलह रुपये का इसका थर्ड टारगेट होगा। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका जो फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा वो होगा नौ रुपये पचासी पैसा का, नौ रुपये पचासी पैसा का। इसका जो सेकंड स्टॉप लॉस होगा वो होगा आठ रुपये चालीस पैसा का। इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा फ्रेंड वो होगा छः रुपये पचहत्तर पैसे का, छः रुपये पचहत्तर पैसे का।
ठीक है फ्रेंड, तो हमने शॉर्ट टर्म पे टारगेट और स्टॉप लॉस को जाना। अब हम लोग चलते हैं लॉन्ग टर्म पे। लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग वीकली कैंडल या मंथली कैंडल यूज़ करेंगे। मैं यूज़ कर रहा हूँ वीकली कैंडल और यहाँ आप लोग देख सकते हैं ये कमाल का रिटर्न दिया था। दस के बाद कहाँ चला गया था ये, पच्चीस पे, पच्चीस को भी पार कर गया था। ठीक है, अब अभी वापस से ही दस पे आ चुका है। अब देखिए लॉन्ग टर्म पे इसका जो टारगेट निकल के आ रहा है वो फर्स्ट है आपका सत्रह रुपये का, सेकंड जो इसका टारगेट निकल के आ रहा है वो है तेईस रुपये का, और थर्ड जो इसका टारगेट निकल के आ रहा है वो है बत्तीस रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करते हैं इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका जो फर्स्ट फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा और लास्ट, मैंने एक ही स्टॉप लॉस रखा है इस पर, तो इसका फर्स्ट और लास्ट जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा सात रुपये पचहत्तर पैसे का, सात रुपये पचहत्तर पैसे का। ठीक है फ्रेंड, तो हमने अभी टारगेट और स्टॉप लॉस को देखा। अब हम लोग चलते हैं फंडामेंटल्स पे, जहां हम लोग ओवरव्यू ओवरव्यू देखेंगे, इवेंट्स देखेंगे और लेटेस्ट न्यूज़ देखेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग यहाँ फंडामेंटल्स पे। ठीक है, और इसकी जो रिटर्न्स है यहाँ पे ये डेली अपडेट होता है। ठीक है, और वो जो मैंने दिखाया था वो मनी कंट्रोल ऐप से था, वो डेली अपडेट नहीं होता है। तो यहाँ देखिए इसके रिटर्न्स देखिए मंथली में दस परसेंट से एबव है और वन ईयर में देखिए तो थर्टी फोर परसेंट से ज़्यादा का नेगेटिव रिटर्न है। बावन वीक हाई की बात करें तो देखिए सत्रह रुपये पच्चीस पैसा है, बावन वीक लो की बात करें सात रुपये अस्सी पैसा है। मार्केट कैप की बात करें एक हज़ार एक सौ उनसत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैप है। शेयर होल्डर्स की बात करें तो तो ninety eight point four seven के शेयर होल्डर्स है। पी रेशियो की बात करें negative fifteen point one six है। पी वी रेशियो की बात करें टू पॉइंट टू सिक्स है। अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे इसके इवेंट्स पे, देखते हैं इसका लेटेस्ट इवेंट कब हुआ था, लास्ट इवेंट कब अनाउंसमेंट हुआ इसका। ठीक है फ्रेंड, तो अब हम लोग चलते हैं न्यूज़ पे, देखते हैं इसका लेटेस्ट न्यूज़ क्या है। तो देख सकते हैं फ्रेंड इस शेयर पे किसी भी टाइप का लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।